कि इस्तिले क्ला सब्छ्रों लोग क्या क्या पड़ां थे या गई कि वाईस पर रहते शर्वर बता रहे थे कैसे कैसे चेंज होता है कॉर से लास्ट क्या था हो ्म्हाइस्ट क्या था प्रिजंट था प्रिजंट परकुक्ट इस पर्फेट पास्ट करते अज्पर फिर फिर इस फिर फिर गपला एक्जांपल के लिके दमोग क्या लिखे थे उसे पहला एक्जाम्पल उसका क्या बनाये थे प्रेजंट पर्फेट कंटिनियूस का बोल रहा है यह तो प्रेजंट पर्फेट कंटिनियूस का बनाये थे लोग यह सर बनाये थे यह सब्सक्राइगे तो नहीं नो आइडिया पताई इसी का बताई यह क्या बनाये थे लोग एक्सम्पल क्या था मिलका किसका प्रेजंट प्रेजंट प्रफेक्ट कंटिनियूस पताई इसका जब मैं लिखी नहीं आप बोले वो मतलब कि वो प्रूम नहीं हुआ है जब देवाठा और इसका अधिक चल्क्ट करणा में प्लेटे अग्ड वूर्वर्श लिखी अधिया थे लिखी यह थे इसको चाट यह थे लिख़व कि पर किया थे यह हो गया था यह गया था complete हाँ shall I not play cricket shall I not play cricket इसका क्या है will cricket not be played by me अच्छ यह हो गया था यह हो गया था ना पक्का ना नो सरी नहीं हुआ था उससे पहले वाता shall I play cricket यहां तप वात यह नेगटिव इंटरोगेटिव नहीं हो था इसको लेक लिजी आपनों इसको यह है नेगटिव इंटरोगेटिव सेंटेंस को कि यह यो अफर मे juvenile सब्सक्रार आह वाला व्ला उसनल नीदेटियव थावला इंटेरुगेटिव जूतवल व्ला निगेटिव इंट्रूगेटिव आखर भाला नावलत करूछ प्रस्थत I not play cricket stick all about will well I have a will to will cricket not be played by me discuss structure of a will shall but will oblique sall plus object plus not plus b plus v3 plus by the subject plus question mark लिकेर लिकेर यह जो अब है अब फिच्वर कंटिनुएस अब लिखते हैं फिच्वर कंटिनुएस लिखिए future continuous tense यहां पर लिखा हुआ है future continuous tense क्या कर रहे हैं लोग active to passive voice बना रहा है क्या है एक्जांपल की बात करें तो पहला है she will be singing a song इसका बनेगा a song will be being sung by her will be भी लगेगा और being भी लगेगा इसका structure का object plus will, oblique shall plus be, plus being plus v3, plus by, plus subject plus full stop कि ओई नई होगा यहां पर wil change नहीं होगा नहीं कैसे होगा वह लगेगा अगर और आई शेल सिंग सांग पतब यह इसको देखना अब लोगेगा आप सांग के साथ क्या लगेगा इस सांग के साथ क्या लगेगा विल लगेगा इस सांग विल बी इंग संग बाई है इसका मतलब क्या हुआ हिंदी में वह सी विल बी सिंगी इस सौंग वह गाना गा रही होगी इस सांग विल बी इंग संग वाई हर एक गाना उसके द्वारा गाया जाता रहेगा इंडी में होगा इसका बड़ अबड़ेक्ट प्लस वील ने शहल प्लस बी अश्पी प्लस बीज प्लस विल वेड़ी तृट्री प्लस पाइप सब्जेक्ट कि दूसरा है यह निगेटिव निगेटिव सेंटेंस में क्या होगा शी विल नॉट बी सिंगिंग ए सॉल कि आप लोग हमेशा ध्यान रखेगा कि यह है अफर्मेटिव सेंटेंस यह है इंटरोगेटिव सेंटेंस और यह है निगेटिव इंटरोगेटिव सेंटेंस और यह है निगेटिव इंटरोगेटिव सेंटेंस हम लोग यह चार सेंटेंस काई बनाते हैं इसको ध्यान मरी निकर आप लोग वह अधिए तरिक्स सामने थे यह थे थे आप सब्सक्राइब अप्सक्राइब लिखाए एक्टिर वाइस इसके निचले लिखा है पेसी वाइस उसके नीचे लिखा है structure इसका structure रेसी हुआ इसका structure इसका structure इसका structure इसका structure इसका structure को सलेकिर नमबर टू हो गया है अब बद्र फ्री लिख रहा है जाए पूर्त फो गया है ओ तो नहीं गया जो एक दनी अपका हो गया दनी Danira कॉंपीट होगी है, Sir कॉंपीट होगी है सुसमा हस्दा सुसमा हस्दा, क्या है, लिख लिए हाँ, Sir, लिख रहा है कॉन सा बागी है हार लास्ट बड़ा हार वह इस तो आता होगा आपको सुस्मा बढ़ाए आके यह सर अब लिख लिए को नहीं लिखा है कि वह नहीं भी लिखने क्या और वह जोब फूचर परफेक्ट तेंस फूचर परफेक्ट तेंस त्युचर परफेक्ट क्या है वह एक पत्र लिख चुका होगा चुका होगा चुका है चुका था चुका होगा प्रजेंट पास्ट फूचर वह एक पत्र लिख चुका होगा इसका क्या है अलेटर विल हैव बिन रिटेन बाई हिन ऐसा बनेगा तो अबजेक्ट प्लस विल शैल प्लस है प्लस बीन प्लस वी थ्री प्लस बाई प्लस अच्छेट विल है भी होता ठीक है यह रखेगा विल है यह यह सैल है बूल है इसमें है कोई उप्योग इस पूचर मैं है है । इसमें ही विल हो स्टेंज में रिटराल यूटर ही रिटर लिटरह frame अविगे लोlla करें रिटर ही यूगा ति सोभू है फिल है फ्रीटर यूटर यूटर नहीं होगा इंज्छा आफ कि फ्यूचर पर्फ्रक्ट में तरुख होगा धनी ओगा वेल और हो सकता है वह सिच्व पर डाय करेगा लेकिंन सब noodle happens कल रहें कि हीविट स 되어 हों लेकिन सब्सक्राइब है और इसल हैव ढ कर दो यह ही होगा कि कि में अभरेगा है आज नहीं होगा he will have written a letter, a letter will have been written by him, a letter object, उसके बाद विल, बाद हाव, फिर हाव के बाद बिन लगेगा ही, फिर भी ट्री, प्लस बाई, प्लस सब्जेक्ट, उसी प्रकार, ही विल नॉट रिटना लेटर, इसका होगा, लेटर, विल और हाव के बीच में नॉट लगेगा, लेटर विल रिटन लॉट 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 लिखिये ना ये सरो गेलिको नुबर्वर निगती इन्तरों गेलिक एंटर्टिसर्ट ये ये लिखिये ये तो पेज नीच आ था ने साम्ध तरी नमा कि एज रदेखे आखे तहां एपाग रचला विल ही अविल ही रिटना लेटर लिखिए हम बोलतेर आप लिखिये, विल लिखंगे रिरल भर तुष के नीचे लिखंगे पसिव, विल लीटर्स रिरन एम इतना ही स्विड में लिखिये इतना स्वीड में हम ऑल रहे, स्ट्रुक्टिर में लिखिये, विल अबलिक शायल, बलस अबकेक्ट, प्लस हाव, प्लस बीन, प्लस भीत्री, प्लस बाई, प्लस सज्जेक्ट, लिख लिए, अब नमबर चार लिखिये जो नहीं लिखे, ये रहाद नमबर चार, ये है निगेटिव इंटरोगेटिव, वो सुनने में हमको अच्छा नहीं लग रहा है, यानि कि वो सही नहीं होगा, विल ही हाव नौट रिटना लेटर, ऐसा अब देखे कही लिखा हुआ है, सुनने में तो ठीक लग रहा है, सब देखे नहीं है, सब पता नहीं, हमको सुनने में ही ने ठीक लग रहा है, अगर सुने में ही ठीक लग रहा है, तो वो गलत है, रजे, विल ही नोट रिटना ले करना है कि विल और हैव के बीच में नोट लेगा है तो विल और हैव आ जाएगा तो उसके बाद नोट रहे हैं तो गलत हो जाएगा तो स्पीकिंग में चल जाएगा थोड़ा बहुत कभी-कभी इस पोकें इंग्लिश में चल जाएगा क्योंकि इस पॉकर में हम लोग क्या मुलते हैं इन फॉर्मल सेंटेंस का इसने माल ज्यादा करते हैं वह से लिख सकता है उसको भी अज़िए प्रभात अब देखें तो दोनों लिखा हुआ है इसके ज्यादा आप यह लगता है हाँ तो आपका लिखें अब वह लिख सकते है अभी हम चेक कर लिये तो भी वह लिख सकते है विल ही है नोट रिटर ना लेटर आज कल कोई यह नहीं लेट नहीं लगता ना कोई डाउट अप पटाक से चेक हो गया हो गया यह वाला है यह सर हो गया है अब प्रकास का एक सवाल था कि सर डबलू एट कोश्टन का कैसे बन था हाना हा सर यह कुछ एक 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 जामपल है जैसे कि वार्ट डू वी लो अबावट दस सब्जेक्ट के बारे में हम क्या जानते हैं तो इसका क्या बन रहा है वाट इस नोन अबावट दस सब्जेक्ट वी जो होगा वो इडन हो जाएगा वाट इस नोन अबावट बावट अस ऐसे नहीं लीखेंगे सिर्प यह ले लिएंगे & वाट इसक्व अबावट तो सब्जक्ट् जो है याने की जो यहह वी जो था कि यह को झायगा कर इस घायब दटन न यन decrene एक वल और आधिक यहां तरह गैए वाट एक किसंपल प्रिजेंट है क्या यह यह इस इन इस अट पेज़न परेशन थे वह अगृट्ष वहाट किस नहीं अबाउट इसे इंपको जफेंट होगया हुआ है कि शिंपल पास्ट के वाला है सिंपल पास्ट वैर दिनी यू पूट दबुक वेर रहा गया वेर वह वास्ट डुट पूट बाइड यू बाइड यू जो है यू जो है वो हो गया हीटेन इस वहर वाज दो पूट पूट अब यह कुछ रिफरेंस के लिए आपके इसको देखके थोड़ा प्रैक्टिस कर सकते हैं कि अच्छा ओनलाइन आपको प्रैक्टिस होगारा करते हैं कि नहीं इंग्लिस का या किसी भी टॉपिक का किसी भी सब्जेक्ट का करते हैं ओनलाइन एक साइड है क्या तो नाम सकते हैं इगो इगो फॉर यू टॉट कॉम इगो इंग्लिस ग्रामर ओनलाइन इगो इजी ओ फॉर फॉर मता वन तो ट्री फॉर वाला फॉर फॉर यू शिर्प यू टॉट कॉम इगो इगो फॉर यू. कॉम यूड यू अर भी है इस प्रक्टिस कर सकते हैं प्रेक्टिक्स करते रहेंगे तो जैसे ओलाइन अम लोग भी ऑलाइन पढ़ रहा है तो ऐसे ऑलाइन आप प्रेक्टिस कर लिजिए खुद ही अपना सेस्मेंट कर लिजिए तो इसको निखाले अपना आपका मॉक्तेस्ट इंगलिजिस का एक्टिव टेस्ट दिए बास अपना देख प्रेक्टिस गयों कि अच्छा कोई करता है कि खाली सब्सक्राइब बावाइल कुछ पढ़ाई का चीज कर रहा है कोई भी करता है यहां इस बैच्टिस इस से खाली समय है जोने कुछ पढ़ाई बदेव तरह अ डवा तरह सारह सब्लिक्ट का कर सकता अवब भी सर्पेसानी के इंगलिश का एक करेंट किस दूर्टिश की करें कि अखक्व करते हैं सर लो सब कि सभी तो कि mathematics करते हैंorial YouTube से कुछ कुछ समझ में नहीं आता सब Vladimir TV कि लेते हैं आया उसकी महाँ गुरू तो है यापका YouTube और चीज़ का नहीं देता आ अल हग किया है ऑपर से कोई योट्यूबर है क्या है if क्या सर्ट रहा है यूट्यूबर है क्या Whyouse means नैसर नहीं कि स्राइब इस रिखते हैं को ई नहीं है इसका मतलब है कि आ इसका मतलब आप वोल ने यूटिवर में का वलनुप यूटिवर जिसे का यूटिवर में हुद का चैनल होता है कि बास बास हाँ जो अपना चैनल बनाता है न लोग है विडियो बनाता है लाइज आता है विडियो बनाता है अप्लोड करता है कि यह समझेंगे इस अब जादा टाइम नहीं वेस्ट करना चाहरा है भाई यह सब नहीं कि वेस्ट कर सकता है जाओ है याद आया ओम-प्रकास का तो हम यह लिख लिये हुआ पूअ वास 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 मैंस में ब असी वास वास फॉल रखते हैं मैं फूल लाइज भूता है लावर को डूता है वाग वास वाई होम हू के बतले क्या अहूजाएंगा बाइव इसके द्वारा किसने फुल्धानी को तोड़ा यह क्या बोल रहा है किसके द्वारा फुल्धानी को तोड़ा गया, तो by whom was the was broken, by whom was the was broken, इसके द्वारा तोड़ा गया वेंड डिडिड यू फील दर टुट अपने अर्थुकेक को कब महसूस किया तर स्वाइवे था ताप कि जब क्या कर रहे थे उठे वे थे बैठे वे थे इसका वेंड वेंड रहेगा वेंड वास्ट अर्थुक्रेख फेल्ट बाई यू जो है वह हो जाएगा फिड़न पाई यू इड़न है इसले यू को ब्रैकेट में डाल दिया है यह एक देन है नेक्स्ट है हूम डिडिड यू इनवाइट आपने किसको आमंत्रित किया हूम का हो जाएगा हूँ को का हो जा रहा है बाई हूम का हो जा रहा हूँ वाज इनवाइट बाई यू आपके दौरा किसको इनवाइट किया गयाんです what did he say what कैयमत किया है what did he say ूसने क्या कहा उसके दौरा क्या कहा what was said by him लोग हिंदी वाले जो हैं हम लोग को अगर उत्रास नहीं समझ में आता था ना जब ये अजले अजलेरी भर्व क्या होता है जानता सब लोग होगा इसने बहुत ज्यादा इस वर टाइम नहीं परबाद करना है लेकिन होता क्या है पता यह तो लिखा हुआ यापर पता यह क्या होता है और जलेरी भर्व और मॉडल्स लिखा हुआ है दोनों का इसी को पता है और रिवर्ब क्या था इसी का डू यू नो वाट इस और रिवर्ब सब्सक्राइब करता है क्यों लिखा हुआ इसे लिए लिए लिपिंग भर्व ला इसी को बोलता ना एल्पिंग वर्व क्यों बोल रहा है क्योंकि आपका मेन वर्व को हेल्प कर रहा है यह से जैसे आई केन अंसर दो कोशिम्ल तो अंसर अंसर तो बर्व गश्राइब कर रहा इसके सकता है उपके वर्व उन्ट में अगरव मरें और दिसक्राइब एक्शन को डियुकर पार तो छी क्रेक्षॉफी करता है में वर्प का इंग्लिश और रिवर्ब्स इंग्लिश के और रिवर्प कौन कौन से होते हैं पर कौन से होते हैं पढ़िए पिकें गुट्ट टेर टू है वे में माइट मस्ट नीट और सेल सुट विल उड़ और भी कुछ बढ़ा क्या पर अच्छा अचा मोडल वर्प मोडल वर्प क्या होता है एक पॉर्ट में और माइट कमडल वर्प भी और बोता है ऐसा आजलरी वर्प जो कि आपका क्या किसको एक्स्प्रस कर रहा है नेसेसिटी या पॉसिबिलिटी को आवशच्छता या एवश्चता है मॉडल भर जैसे मस्ट तुद तूड इनन और माइड ठीक है ये अप लोग धोड़ा आप जानते ही होंग ठीक है और आप आपना को एक दिन कुछ पढ़े क्या लिए बोलेट लिए आ रहाएं ओ कुछ प्रट काले बोलते हम कभी किसी को तरही है वह नहीं था एक्षेल मोडल वर्ग नीकिन किया था उन पर कास्या नारा कुछ कर दो पर सुख लास अपकर स्टिक से नहीं कर पाएं से परसो नहीं हम अच्छाने पर सो ले उसके पहले कभी हम बोले थे जुनियर इंग्लिस ग्रामर पड़ कुछ पड़ करें बोले तो क्या पड़ क्या ने बोले तो याद नहीं आए अच्छा अच्छा इसका एक्टिव से पेसिंग कर से बनाएंगे और मॉडल्स का यह लिखे आप लोग यह लिखे लिखे है अहां सर इसकी इन सॉट ले लिए सर दिस्वाट लिए और पेपर और पेन से कौन लिख रहा है लिख रहा है सर लिख रहा है यह लिखे ना स्ट्रक्चर इसका लिख लिखे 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 ना स्ट्रक्चर इसका कॉमन है अब्जेक्ट प्लस और्जलरी वर्ब या मॉडल वर्ब प्लस बी बी मतलब आपनों प्लस बी यह निए यह सार निए वह लागी यह व्यूज खरता है हम भी आपनों यह दिखने बी यही भी हम सवाल पुछते हैं सही कि हमको याद नहीं रता आता है आप लोग गलत है बता देते हूं I can answer the question the question can be answered by me she would carry the box the box would be carried by her you should open the window the window should be opened by you लिखना जरूरी नहीं है लिख सकता है गलत नहीं होगा लेकिन नहीं लिखेंगे तो भी गलत नहीं होगा अब इसे बोलता है अब इसे बोलता है हम लोग बता है तो आपके द्वारा खिड़की को खुला रहना चाहिए आना चाहिए ऐसा नहीं बोलते हैं मतलब एक तो इतना आपका हमेसा बंद रखते हैं आप बहुसा इतना अच्छा है खड़की खुला रहना चाहिए ऐसा बोलते हैं तो अपन दा विंडो शुट भी ओपन वी माइट प्ले कार्ड्स कार्ड्स माइट बी प्लेट बाइस और टू वाइस कार आपको गाड़ी को क्या करना चाहिए 성 प्लेट अपंक नश्यांता ब्रदाब भरते नश्यस को भरते तो फिल इंघ लिखते हैं उसको फिल खले नहीं फिल इन टो फ्र्मट मरनाः को फ्रमि फिल प या फिल बूलते तहाँ, वो फिल फिल-बूलता है वह फिल नंक फिल ना है, बूलता है, फिल ना förstaeszे। पीली है, फिल ना, फिल व कल फुल एट्रेस। they need not buy bread, bread need not be bought by them. He could not read the sentence, the sentence could not be read by him. उच्चारण चैन्ज हो जागा ना इसका, read का? ये सर्वी डिरेट रिड के बता हो जागा, read, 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 read. The sentence could not be read by him. Spelling से उच्चारण यानि प्रोनुशियर्शन अलग. फिर होगे आपका? Will the teacher test our English? अब यहां है interrogative future है. Simple future. Will the teacher test our English? क्या, teacher को हमारा English test करना चाहिए? क्या, हमारा English teacher के द्वारा test किया जाना चाहिए? Will our English be tested by the teacher? Could Jenny lock the door? Could the door be locked by Jenny? Auxiliary work, model work, में क्या होता है? कि इसका जो यह जो है auxiliary lease मोडल वर्ब्स है यह नहीं change होता है, यह नहीं change होगा. Must ka must ही रहेगा, कुड का कुड ही रहेगा, Will का will ही रहेगा, वतलब यह नहीं change होगा. और लिख लिए है कि यह सब्सक्राइब है कि अब है इंपरेटिव सेंटेंस इंपरेटिव सेंटेंस क्या होता है सेंटेंस को भी बाद पड़ा है सेंटेंस चार का होता है बता सकते हैं कौन-कौन सा अब अगर जानते हैं तो बोलिये शर इंट्रोगेटिव सेंटेंस एक्स्क्रामेटरी सेंटेंस पहले वाला बोलियो नब जिसका पहले हम लग जिकर करते हूं अफर्मेटिव सेंटेंस फी जिसका बादोडी आए याटिव सेंटेंस गिलिपार्वारी अजिए टैसें से एटमेटिव सेंटेंस पले डिए इंड एटिव और वीडिव इंडिव करेटीव इन अफरूंटेंस प्रवाटु यदिव इन तोड यव डिव लिव कि निगर्टिव एसक्लावेटरियी चारी होता ना सिंटेंस है ऍária सिंटेंस चारा टाइब का सेंटेंस और फटेंस सटेंस एक इंट्रोगेटिव होता है उसको असर्टी बोलता है उसके बाद आपका इंट्रोगेटिव फिर इंपरेटिव और एक्सक्लामेट्री एक होता है पेटिव आप इंट्रोगेटिव और एक्सक्रामेट्रम्न इप्रेकात आपको चार ही पड़ना चार ही टाइप का होता है मुख्य चार होते हैं उसको ध्यान बहुता है इंपरेटीव इंट्रोगेटी और एक्सक्लामेटरी तो यहां इंपरेटीव सेंटेंस का बात हम करेंगे क्योंकि इंपरेटीव सेंटेंस क्या होता है यह लिखे यह लिखे इंपरेटीव सेंटेंस के बार लिखे है इंपरेटीव सेंटेंस क्या होता है सेंटेंसे विच एक्स्प्रेश रिक्वेस्ट, और अड्वाइस, सजेशन, एक्सेट्रा और कॉल्ड इंपरेटीव सेंटेंस यह लिखे यह वाला यह लिखे वाला इंपरेटीव सेंटेंसेंस, लिखे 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 है। कि आतरी प्यार डिखंट भी अच्छों मिठ Levi सब्सक्राइब इसम घ्र olhos कि, हैं इस fired आ कि आम फ्र विछ पी कि आपको कि अब यह है कुछ रूल्स रूल है मतलब इस्ट्रक्चर है क्या क्या होता कमांड और रिक्वेस्ट अडवाइस और सजेशन कि चारों का कॉलम बना लीजिए ऐसे बना लीजिए या बना दी सक रहा है तो वह ले लिजिए आप लेकिन इसको लिख लीजिएगा क्लास के बाद कि यह साथ कि यह इंपोर्टन नहीं है यह तो है मेकिंग इंपरेटिव सेंटेस एक्टिव बनाने का यह यह इंपोर्टन नहीं है यह इंपोर्टन नहीं है इंपोर्टन यह कैसे बनाएंगे हम पैसी इंपरेटिव सेंटेस यह हैं इस तरह को लूब को लटिंग एंपरेटिव सेंटेस तू परेसिव इसको से स्टाड करते हैं तो किसी में अगर कमांड है तो let से स्टाट होगा पर कि आउडर है, तो यूअर और टू से स्टाट आए रिक्वेस्ट है, तो यू आइख रिक्वेस्ट तू से अडवाईस है, यू अधवाईस्ट तू सजेशन, तो वो सजेशन ऐसे ही हूगा, शूड़ उसमा शूड़ जैसे कि यह देखिए हॉस्पिटल का बाद चल रहा है ठीक है एक हॉस्पिटल है हॉस्पिटल में क्या है कि ख़ड़की खुलने के लिए बोल रहा है बताब अलग-अलग वेक्ति अलग अलग वेक्ति को खिड़की खुलने के लिए बोल रहा है तो कैसे बोलेगा कौन वेक्ति किस वेक्ति को किस प्रकार से बोल रहा है क्या कर रहा है कमांड दे रहा है और दे रहा है क्या कर रहा है क्या कर रहा है क्या है क्या है बात क्या है खिड़की खुलने के लिए बो को नहीं ओर्डर लिदेगा तो कि क्या करेगा कि क्या देरा है उसको मांडर वह कॉट ओर यह सब्सक्राइड फνकरों तो क्या बोलएगा लेट दर्विंडो भी ओपन इसका मताब पेशी हो इसलिए होगा लेट दा विल्डो भी ओपन ठीड की खॉल दी जाया ओडर ने देगा न वह पताब एक कमांड दे रहा है कि भाई हम सुनियर है हम बोल रहे हैं इसको एक परकार का ओडर ही होता है लेकिन वह आडर के रुप में नहीं देता है लेट दा विल्डो भी ओपन इसके बाद ओपन दा विल्डो ही है खड़की खोलने के लिए बोल रहा है को अब बोल रहा है एडविस्ट्रेटर बोल रहा है प्यून को बतब एक क्या कर रहा है एक बड़े पोस्ट का कोई आदमी है एडविस्ट्रेटर है वो प्यून को बोल रहा है तो वो क्या कर रहा है वो ओडर द प्रफिए जाता है तो पैसेंजर को पैसेंजर नहीं होने चाहिए अधर पेशेंट इन फॉस्टेट कोई बाती मतलब लिजे कोई आप बस में ट्रेवल कर रहा है बस में आपके बदब आप सिर्टी वारे सीट पर नहीं बैठाएं तो वह उन्हें अंकल को आपको बोलना है अंकल प्लीज ओपन दा विंडो तो उसका क्या होगा उसका प्लीज लगेगा उसमें उसमें होगा यूर रिक्वेस्टेट टू अनुरोध किया जाता है यूर रिक्वेस्टेट टू अपन दा विंडो उसमाद डॉक्टर अडवाइज पेशेंट डॉक्टर लोग जो है वो पेशेंट को अडवाइज दे रहा है कि खड़की खोल यह खड़की खोल कर रखिए तो पेशिव में क्या बोलेगा यूर अडवाइज टू अपन दा विंडो क्यों क्योंकि अडवाइज दे रहा है सजेशन की अगर बात करें विजिटर सजेस्ट पेशेंट को विजिटर आया है पेशेंट के पास और वो उसको सजेस्ट कर रहा है कि खड़की को खुला रखिए तो पेशिव में कैसे होगा तब विंडो शुड़ भी उपन खड़की को खुली रहनी चाहिए जैसे हिंदी में देख लेजरें ुठी के पूरा ही अंतर है सीनियर डोक्टर क्या बोल रहा है खड़की खोल जाए एंडु इडेमिस्ट्र क्या बोले प These के आपको ऑडर दिए जाते है एंदेश दिया जा अगर आप खूलिएगा ख़िट की तो आपके लिए अच्छा होगा नहीं खोलिएगा तो भी आप समझुए, हम आपको सलह दे रहा है कि आप खुलिए, ठीक है, इसमें ख़ड़ी को खुली रानी चाहिए, विजिटर जो है, सज़्च कर रहा है पेशेंट को, वो भी सज़् यह स्क्रीं स्ट खेक है स्क्राइब लेजे यह है एक्तिव वैस यह है पेसिव आई से डी यह पेसिव आपस्टों तो ते कर स्क्रीं सॉट ले लेजे पहला ये जो half है पहला half है active voice दूसरा half है passive voice हिंदी इंग्लिस दो नो active voice का हिंदी, active voice का इंग्लिस इधर passive voice का इंग्लिस, passive voice का हिंदी इसको screenshot लीचिए और copy में भी लिख लीचिए कल हम लोग थोड़ा से इसका कर लेंगे ऐसे हलका पुलका टेस्ट जैसा कर लेंगे यह होगा? नहीं लिखना नहीं होगा वो तो ऐसे ही तक हिंदी में थोड़ा ज्यादा अच्छे समुझ में आ रहा है न ये सब चीज़ वो लिखने का जोड़त नहीं है आपको सिर्प इंग्लिस लिखना है हो गया? लिख लिख लिए सब स्क्रिंशोट ले लिए सब लोग यस सर्थ यस सर्थ मुझे लिए सर्थ यस सर्थ